सो हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Air Force group C results update के बारे में। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी दिनों से कोई भी अपडेट आपको नहीं मिल पा रही थी रिगार्डिंग आपके Indian Air Force group C. बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान थे डिफरेंट डिफरेंट एयरफोर्स स्टेशन के रिगार्डिंग। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए हम रिजल्ट भी लेकर के आए हैं और कुछ अपडेट्स बेसिक जो कि जानने आपको बहुत ज़रूरी हैं। Specially Indian Air Force group C के जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म अप्लाई किए थे और जिन्होंने भी पेपर दिया था, चाहे अगर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया हो या फिर आपने स्किल टेस्ट दिया हो। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह के जितने भी वीडियोस हो, जितने भी अपडेट्स हो Indian Air Force group C से जुड़ी हुई सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों बिना देर के हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जिन्हों सबसे पहले दोस्तों जिन्होंने भी Indian Air Force group C के एग्जामिनेशन को दिया है या फिर आपने स्किल टेस्ट दिया हो या फिर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया हो, अगर आपने स्किल टेस्ट दिया है या फिर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया है तो आपको दो चीज़ जानने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि आपका अगर रिजल्ट लिस्ट नहीं आ रहा है, पहले चीज़ मैं इस बता दूं आपको कि आप अगर किसी भी एयरफोर्स स्टेशन से बिलोंग करते हो या आपने किसी भी एयरफोर्स स्टेशन पे अप्लाई किया हो, जैसे कि अगर आपने आगरा एयरफोर्स स्टेशन पे अप्लाई किया हो, हिंडन पे अप्लाई किया हो, थ्री बी आर डी पे किया हो, श्रीनगर पे किया हो, जोधपुर पे किया हो, यानी ऑल ओवर इंडिया में जितने भी एयरफोर्स का जो आपका बेस है, आपका एयरफोर्स स्टेशन है, जहाँ पे भी आपने अप्लाई किया हो, आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया हो, अगर आपने रिटन टेस्ट दिया है, ठीक है, अगर आपने रिटन टेस्ट दिया है और रिजल्ट लिस्ट का वेट कर रहे हो तो आपको जानकारी दे दूँ कि दोस्त Indian Airforce का क्या होता है कि specially Indian Air Force group C का, यानी जो सिविलियन की वैकेंसी आती है, इसका आपका जो रिजल्ट लिस्ट है दोस्त, बहुत सारे जो एयरफोर्स स्टेशन है ये डिस्प्ले कर देते हैं, ठीक है, यानी अपने जो एयरफोर्स स्टेशन है उसके बाहर आपकी रिजल्ट लिस्ट लग जाती है। और बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन ऐसे हैं जो कि आपकी रिजल्ट लिस्ट ना डिस्प्ले करके बल्कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनके जो कॉल लेटर है उनको डायरेक्ट बाई पोस्ट उनके घर पे भेज देते हैं, ठीक है। तो आपको दो चीज़ सबसे पहले करनी है। अगर आपने अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है और आपने साल 2022 में एग्जामिनेशन दिया है किसी भी एयरफोर्स स्टेशन पे, तो दोस्त आपको पहला काम करना है कि आपको अपने पोस्ट ऑफिस से कंटिन्यूअसली अपडेट होते रहना है, ठीक है। पोस्ट ऑफिस से कि आपका कोई, आपके नाम का कोई कॉल लेटर आया है या नहीं आया है, ठीक है। और अगर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया है तो दोस्त आपके एडमिट कार्ड के ऊपर एक फ़ोन नंबर, टेलीफोन नंबर लिखा हुआ होता है जो कि सिविल एडमिन का होता है, आप वहाँ पे कॉल करके संपर्क कर लोगे, बात कर लोगे। अब कुछ कैंडिडेट्स कहते हैं कि सर रिजल्ट लिस्ट तो आई नहीं, लेकिन मेरा रोल नंबर नहीं आया, मेरा नाम नहीं आया। तो दोस्तों आपकी जो रिजल्ट लिस्ट है जो कि फाइनल सिलेक्शन के तौर पे भेजी जाती है, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होते हैं उनकी रिजल्ट लिस्ट दोस्तों कट ऑफ के बेसिस पे प्रिपेयर होती है, ठीक है, कट ऑफ के बेसिस पे प्रिपेयर होती है। अब कट ऑफ कितना जाता है, तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि मैं बता दूं, अगर बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन है कि आपके हंड्रेड मार्क्स के पेपर लेते हैं और बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन नाइन्टी मार्क्स के पेपर लेते हैं, तो हंड्रेड मार्क्स वालों का दोस्तों अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके लिए जो सेफ स्कोर रहने वाला है हंड्रेड मार्क्स में से एटी प्लस, ठीक है, एटी प्लस जिनका होगा उनका डेफिनेटली कॉल लेटर आएगा स्किल टेस्ट का। ये मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ क्योंकि साल 2021 में बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन क्या सभी एयरफोर्स स्टेशन ने लगभग आपके 80 के प्लस के ऊपर सबका जो स्किल टेस्ट का कॉल लेटर था वो दे दिया था। और अगर आपका 90 मार्क्स का आता है तो आपका 70 प्लस अगर स्कोर है तो आपका स्किल टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है वो आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि आपने देख लिया कि यहाँ पे 80 मार्क्स है और यहाँ पे देख लिया कि आपने 70 मार्क्स है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का लगा कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो नहीं, ऐसा नहीं है। सपोज़ करो कि अगर मान लो किसी एयरफोर्स स्टेशन की वैकेंसी है और वहाँ पे चार पोस्ट है, ठीक है, चार पोस्ट है और वहाँ पे दस लड़कों ने एग्जामिनेशन दिया, तो आपकी दोस्तों जो फाइनल रिजल्ट लिस्ट प्रिपेयर होती है ना, ये आपके रिटन एग्जामिनेशन के मेरिट के बेसिस पे प्रिपेयर होती है, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन के मेरिट के बेसिस पे तो कैसे होती है, तो अगर मान लो सेवेंटी नाइन्टी मार्क्स का पेपर है, दस स्टूडेंट्स हैं, आप अनरिजर्व से हो, एससी से हो, एसटी से हो, तो इन सारे का जो कट ऑफ होता है ये अलग अलग जाता है। लेकिन अगर आपने एटी फाइव प्लस स्कोर किया है, यानी सिंपल समझ के रखो कि जो स्टूडेंट सबसे ज़्यादा स्कोर करेगा उसका सिलेक्शन हो जाएगा। ये चीज़ है Indian air force group C में, ठीक है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। दूसरी चीज़ कि आपका दोस्तों जो रिजल्ट लिस्ट होता है, रिजल्ट लिस्ट आने का जो टाइम होता है, यानी मान लो अगर आपने अप्लाई किया है और अभी तक आपका रिजल्ट लिस्ट नहीं आया है, तो रिजल्ट लिस्ट दोस्तों आने का टाइम होता है, अगर आपने रिटन एग्जामिनेशन दिया है तो इसका होता है विद इन थ्री मंथ्स, ठीक है। और आपने अगर स्किल टेस्ट दिया है तो इसका भी होता है थ्री मंथ्स। तो बहुत सारे एयरफोर्स स्टेशन के स्टूडेंट्स हैं जो कि परेशान हैं, उन्होंने अप्रैल में एग्जामिनेशन दिया है, किसी ने मार्च में एग्जामिनेशन दिया है कि मेरा अभी तक रिजल्ट नहीं आया, मेरा अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो दोस्त आपकी Indian air force group C की जो रिजल्ट होती है ये आपके रिटर्न एग्जामिनेशन की विद इन थ्री मंथ्स के जो स्किल टेस्ट है इसकी भी थ्री मंथ्स के अंदर अंदर में आ जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे जो स्टूडेंट्स परेशान थे कि मेरा कॉल लेटर तो मेरा यानी मेरा स्किल टेस्ट में जो नाम है ये आ गया है, मीन्स कि मैंने स्किल टेस्ट भी क्लियर कर लिया, तो मेरी फाइनल जो रिजल्ट लिस्ट आने वाली है उसका जो मेरिट है वो कब तक आ जाएगा। तो दोस्तों ये वन मंथ के अंदर अंदर आता है। पहली चीज़ कि आपका जो स्किल टेस्ट है और रिटर्न एग्जामिनेशन का है इसका थ्री मंथ्स लगता है और आपके जो फाइनल मेरिट लिस्ट है ये आपके वन मंथ में आ जाती है। तो अगर आपका अभी तक कॉल लेटर नहीं आया है, आपने किसी भी एयरफोर्स स्टेशन पे अप्लाई किया है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान होते हैं कि मेरा कॉल लेटर अभी तक नहीं आया है, क्या आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो दोस्त आपको टेंशन नहीं लेना है। Indian air force group C का जब भी आपका कॉल लेटर आएगा तो बाई पोस्ट ही आएगा आपके घर पे। अगर आप सेलेक्टेड हो और मान लो हमने कोई वीडियो नहीं दिया, कोई अपडेट नहीं दिया, तो आप परेशान मत हो। अगर आप सेलेक्टेड हो, आपने रिटन एग्जामिनेशन अच्छे से दिया है, स्किल टेस्ट अच्छे से दिया है, तो दोस्तों आपका जो कॉल लेटर होगा बाई पोस्ट आपके घर पे आ जाएगा। बस आपको काम क्या करना है कि पोस्ट ऑफिस से कंटिन्यूसली अपडेट होते रहना है, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि कौन से एयरफोर्स स्टेशन ने अपने रिजल्ट लिस्ट को जारी किया है और बाकी सारे एयरफोर्स स्टेशन का क्या अपडेट है। तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पे एक एयरफोर्स स्टेशन के रिजल्ट लिस्ट है। तो ये कौन से एयरफोर्स स्टेशन के रिजल्ट लिस्ट है, बहुत दिनों से बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान थे। तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि ये जो आपके रिजल्ट लिस्ट है ये ए टी एस की है, ठीक है, यानी एयरमैन ट्रेनिंग स्कूल जो कि आपका ताम्रम में स्थित है।
Airman training school Tambaram के लिए अगर आपने अप्लाई किया था दोस्त, आपका जो रिजल्ट लिस्ट है उसको जारी कर दिया गया है और जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनके यहाँ पे रोल नंबर, नाम और उनका जो फादर्स नेम है और डेट ऑफ बर्थ मेंशन किया गया है। दोस्तों ये जो रिजल्ट लिस्ट है आपकी एच के एस ट्रेड की है, यानी हाउस कीपिंग स्टाफ जो ट्रेड है इसकी ये रिजल्ट लिस्ट है। तो अगर आपने भी अप्लाई किया था ताम्बरम एयरफोर्स स्टेशन के ऊपर तो दोस्तों आपकी जो रिजल्ट लिस्ट है लग चुकी है हाउस कीपिंग स्टाफ की। और दोस्तों इसी के साथ में आपके डिफरेंट कैटेगरी के वाइज रिजल्ट लगी है, जैसे कि आपके अनरिजर्व्ड कैटेगरी की अलग है और आपके ओबीसी की अलग है, ठीक है। तो ये आपके रिजल्ट लिस्ट है एटीएस यानी एयरमैन ट्रेनिंग स्कूल की, और ये रिजल्ट लिस्ट आपको देखने को मिलेगी हमारे TELEGRAM ग्रुप पे। तो जाइए जाकर के ज्वाइन कीजिए TELEGRAM ग्रुप। TELEGRAM ग्रुप का जो लिंक है दोस्तों वीडियो के आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कुछ और एयरफोर्स स्टेशन के अपडेट के बारे में। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान थे, जैसे कि पहला है आपका आगरा एयरफोर्स स्टेशन के बारे में, ठीक है, आगरा एयरफोर्स स्टेशन के बारे में। तो दोस्तों आगरा एयरफोर्स स्टेशन का अभी रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। इनका जो 4 मार्च को जिनका भी एग्जामिनेशन 14 मार्च को, सॉरी 14 मार्च को जिनका भी स्किल टेस्ट हुआ था, बस उनका रिजल्ट लिस्ट लगा है, बाकी किसी भी डेट वालों का अभी तक रिजल्ट लिस्ट नहीं लगा है, ठीक है। इसके बाद है दोस्तों पंद्रह सोलह तारीख, यानी आगरा में पंद्रह सोलह को अगर आपका एग्जामिनेशन हुआ था तो आपका भी दोस्तों जो रिजल्ट लिस्ट है उसको डिस्प्ले कर दिया गया है डिफरेंट ट्रेड्स का, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पे है आपका air force station three B R D Chandigarh, ठीक है। दूसरे नंबर पे है आपका three B R D Chandigarh. Three B R D Chandigarh का दोस्तों अगर आपने अप्लाई किया था तो अभी आपके एम टी एस ट्रेड का रिजल्ट जारी किया गया है, ठीक है। एम टी एस ट्रेड का रिजल्ट जारी किया गया है, बाकी किसी भी ट्रेड का आपका दोस्तों जो रिजल्ट है वो अभी जारी नहीं किया गया है, ठीक है। इसके बाद है आपका three B R D sorry Hindon Ghaziabad, Hindon Ghaziabad और आपका पालम। दोस्तों हिंडन गाजियाबाद और पालम ये दोनों का अभी तक कोई अपडेट नहीं है, यानी कि अभी तक कोई इसका अपडेट जारी नहीं किया गया है और कोई भी अपडेट, कोई भी चांस अभी दिखता हुआ नहीं लग रहा है आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग। तो जैसे ही कोई भी अपडेट आएगी आपकी दोनों एयरफोर्स स्टेशन के रिगार्डिंग, आपको हम अपने TELEGRAM ग्रुप में अपडेट करवा देंगे, लेकिन फिलहाल अभी इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों Sulur air force station, Sulur air force station के जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई किए थे इनकी दोस्तों जो रिजल्ट लिस्ट है ये डिस्प्ले नहीं की गई है, लेकिन जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं इनके जो एडमिट कार्ड है बाई पोस्ट इनके घर पे भेजे जा रहे हैं स्किल टेस्ट का, ठीक है। तो अगर आपने अप्लाई किया था सुलूर एयरफोर्स स्टेशन के ऊपर तो आप जाकर के पोस्ट ऑफिस से अपना एडमिट कार्ड कलेक्ट करोगे स्किल टेस्ट का, ठीक है। इसके बाद है दोस्तों आपका बैरकपुर, यानी बैरकपुर एयरफोर्स स्टेशन के लिए, बैरकपुर एयरफोर्स स्टेशन के लिए अगर आपने अप्लाई किया था बैरकपुर के लिए, वेस्ट बंगाल के लिए, तो दोस्त आपका जो रिजल्ट लिस्ट है ये लग चुका है। आप जाकर के चेक करो रिजल्ट लिस्ट, और ये जो रिजल्ट लिस्ट है आपके हाउस कीपिंग स्टाफ ट्रेड की है, ठीक है। हाउस कीपिंग स्टाफ ट्रेड की आपकी रिजल्ट लिस्ट है, तो आप जाकर के रिजल्ट लिस्ट को चेक करो। तो दोस्तों ये थी कुछ एयरफोर्स स्टेशन के अपडेट और कुछ बेसिक जानकारी जो कि मैं आपको देना चाहता था इस वीडियो के माध्यम से। तो I hope दोस्तों कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, और अगर आ गई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।